हेलो बच्चों, कैसे हैं आप सब? आशा करती हूँ आप सब बहुत अच्छे होंगे। मैं Jyoti study with JK channel पर आपका बहुत बहुत स्वागत करती हूँ। आज हम लोग करने वाले हैं बाल संस्कृतम बुक से तृतीय पाठ वर्षा कालः। तो चलिए इसको देख लेते हैं। जो इससे पहले हम चैप्टर वन और चैप्टर टू यानी प्रथम पाठ और द्वितीय पाठ की वीडियो डाल चुके हैं। अगर आपने वो नहीं देखी हैं तो लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में गिवन है, आप वहां से जाके देख सकते हैं। और हाँ, अगर आप चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें, बेल आइकन को भी प्रेस कर दें ताकि नेक्स्ट वीडियोस का नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले मिल जाए। तो चलिए अब इसको स्टार्ट करते हैं। इस वीडियो में हम लोग करेंगे लाइन टू लाइन एक्सप्लेनेशन, हर लाइन की व्याख्या, हर एक पंक्ति की व्याख्या और साथ ही साथ इस पाठ के करेंगे शब्द अर्थों को और साथ ही करेंगे अभ्यास कार्य को और लास्ट में हम चैप्टर की गतिविधि को करेंगे, गतिविधि यानी एक्टिविटी को। तो चलिए अब इसको शुरू करते हैं। आकाशे मेघ गर्जति। आकाशे का अर्थ होता है आकाश में यानी आसमान में। मेघा, मेघा कहते हैं बादलों को, बादल गरजता है, आकाश में बादल गरजता है। वृष्टि भवति, वृष्टि ही कहते हैं वर्षा को, बारिश को, बारिश होती है। एकः शशकः आर्द्रः भवति। एकः माने एक, शशकः कहते हैं खरगोश को, रैबिट को। आर्द्रः कहते हैं गीला यानी भीग रहा है। भवती होता है, एक खरगोश गीला होता है। आकाश मेघ गरजता है, आकाश में बादल गरजता है, बारिश होती है और एक खरगोश गीला होता है। वृष्टि न विरमति, वृष्टि माने वर्षा, बारिश, न माने नहीं, विरमति माने रुकती है, बारिश नहीं रुकती है। शशकः चिंतयति, शशकः खरगोश, चिंतयति सोचता है, खरगोश सोचता है। शशकः अरबी पत्रम त्रोटयति, शशकः खरगोश, अरबी पत्रम तोड़ता है, त्रोटयति कहते हैं तोड़ने को, तोड़ता है। खरगोश अरबी का पत्ता तोड़ता है। बच्चों, अगर आपने अरबी का पत्ता देखा होगा ना, तो आप देखना उसको कि उसके ऊपर पानी रुकता ही नहीं है। जैसे छाता लेकर हम जाते हैं, और छाता हम क्यों लेकर जाते हैं? ताकि हमारे ऊपर बारिश ना आए। ऐसे ही ये खरगोश ने क्या किया, इसने एक अरबी का पत्ता तोड़ लिया।
शशकः कथयति, शशकः कहता है। शशकः क्या बताया आपको? खरगोश। खरगोश कहता है। क्या कहता है? आहा एतद् मम छत्रम। आहा माने अरे, एतद् माने यह, मम माने मेरा, छत्रम माने छाता, यह मेरा छाता है। ये देखो उसने किस तरह से अरबी पत्रम को अपना छाता बना लिया। सह, सह माने होता है वह, पत्र छत्रम नीत्वा गृहं गच्छति। वह पत्र यानी पत्ते का, छत्रम छाता, नीत्वा कहते हैं लेकर, वह पत्ते का छाता लेकर गृह माने घर को, गच्छति माने जाता है। वह पत्ते का छाता लेकर घर को जाता है। आकाश में बादल गरजता है, वर्षा होती है, बारिश होती है। एक खरगोश गीला होता है, बारिश नहीं रुकती है। खरगोश सोचता है, खरगोश अरबी पत्र तोड़ता है। खरगोश कहता है, अरे यह मेरा छाता है। वह पत्ते का छाता लेकर घर को जाता है। आप करेंगे शब्दार्थों को। शब्दार्थः आकाशे, आकाशे कहते हैं आसमान में, इन द स्काई. गर्जति गरजता है। वृष्टि वर्षा बारिश। शशकः खरगोश। आर्द्रः गीला। न विरमति नहीं रुकती है। चिंतयति सोचता है। छत्रम छाता। नीत्वा लेकर। अभ्यासः अब हम करेंगे अभ्यास कार्य को। और अगर आपने अभी तक वीडियो को लाइक नहीं किया है, चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है, तो जल्दी से कर लें। रंग संयोजनम कुरत। आपको क्या करना है, इसमें रंग भरना है। ये क्या है? ये है अरबी पत्रम। आपको इसमें ग्रीन कलर करना है। और क्लाउड कैसे होते हैं, बादल कैसे होते हैं? बादल वाइट भी होते हैं, ग्रे भी होते हैं। तो आप इसको बादलों में वो कलर कर देंगे। चित्राणि दृष्ट्वा उच्चारणम कुरत। चित्रों को देखकर आपको उच्चारण करना है। शशकः कंदुकेन क्रीडति। शशकः कहते हैं खरगोश को, कंदुकेन कहते हैं बॉल को, गेंद को।
क्रीडति खेलता है। जब कंदुकेन आता है ना तो बोलते हैं गेंद से या गेंद के द्वारा, तो खरगोश गेंद से खेलता है। अगला क्या है? रमा छत्रम नीत्वा चलती। रमा कौन है? ये जो गर्ल है ये कौन है? रमा है। ये क्या कर रही है? छत्रम। छत्रम का अर्थ आपको क्या बताया है? छत्रम का अर्थ होता है छाता। नित्वा, नित्वा कहते हैं लेकर। आपने पहले शब्द अर्थ पढ़े हैं ना, तो आपको ये शब्द अर्थ याद करने हैं। रमा छत्रम माने छाता, नित्वा माने लेकर, चलती चलती है, रमा छाता लेकर चलती है। सा, सा कहते हैं वह। देखो अभी आपने पहले क्या पढ़ा था, जब आपने खरगोश के बारे में पढ़ा था ना, तो आपने पढ़ा था सह। सह कहते हैं वह, और ये वह किसके लिए लिखते हैं? जब कोई बॉय होता है या फिर कोई मेल जेंडर होता है, तो वहाँ पर क्या आता है? वह आता है। और संस्कृत में जब सा लिखा रहता है, सा माने आता है वह, लेकिन ये कब आता है? जब कोई फीमेल जेंडर होता है। अब सा शशकम नीत्वा चलती। अब इस पिक्चर में वो क्या कर रही है? इस चित्र में वो क्या कर रही है? वह क्या लेकर जा रही है? वह शशकम कहते हैं खरगोश को, नीत्वा माने लेकर चलती है, वह खरगोश को लेकर चलती है। रिक्त स्थानानि पूरयत। अब हमने करनी है रिक्त स्थानों की पूर्ति। यहाँ पर आपको कोष्ठक में शब्द दिए हुए हैं और आपको उनको यहाँ पर फिल कर देना है। यहाँ पर क्या लिखेंगे? यहाँ पर लिखेंगे वृष्टि भवति, शशकः आर्द्रः भवति। शशकः खरगोश, आर्द्रः माने गीला, भवति माने होता है, वृष्टि भवति बारिश होती है। शशकः पत्रछत्रं त्रोटयति। शशकः खरगोश पत्ते का छाता तोड़ता है। निम्नांकित शब्दानाम हिंदी लिखत। यहाँ जो शब्द दिए हैं संस्कृत में, आपको उनकी हिंदी लिखनी है। अब तक तो आपने इनको बहुत बार पढ़ लिया है, आपको याद भी हो गया होगा। शशकः कहते हैं खरगोश को, आप यहाँ पर खरगोश लिख देंगे। वृष्टि ही कहते हैं बारिश को, वर्षा को, आप यहाँ पर वर्षा लिख देंगे। मेघ बादल, मेघ कहते हैं बादल को, आप यहाँ पर बादल लिख देंगे। पर्वतः क्या होता है? पर्वतः कहते हैं पहाड़ को।
माउंटेन। चलती, चलती माने चलता है या फिर चलती है। अब है गतिविधि, एक्टिविटी। यहाँ पर आपको ये आपके टीचर के लिए एक्टिविटी है, वो क्या करेंगे? शिक्षक विद्यार्थियों को संस्कृत वर्णमाला एवं संस्कृत शब्दों का उच्चारण अभ्यास कराएं। पर मैंने संस्कृत वर्णमाला का चार्ट आपके लिए दे दिया है। आपको क्या करना है, उनका उच्चारण करना है। जब आप बार-बार उन शब्दों को पढ़ेंगे तो आपको बहुत अच्छे से आ जाएगा। अगला प्रश्न है, बच्चों को विभिन्न प्रकार की पत्तियों, कलियों, फूल की पंखुड़ियों से विभिन्न आकृतियों का निर्माण कराएं। बच्चों, आपके स्कूल ग्राउंड में या फिर आपके घर के आसपास कई तरह के पत्ते होंगे या फिर फूल की पंखुड़ियाँ होंगी। आप उससे बहुत तरह से क्या कर सकते हैं, आकृतियाँ बना सकते हैं। जैसे कि पीपल के पत्ते से आप गणेश जी बना सकते हैं और भी कई पत्तों से आप चूहा बना सकते हैं। आप फूलों की पत्तियों से या फिर पेड़ों की पत्तियों से तरह-तरह के फूल बना सकते हैं। तो शिक्षक बच्चों को प्रश्न पूछे कि अगर आप शशकः की जगह होते तो क्या-क्या करते, इस पर उनसे प्रस्तुति देने के लिए कहें। तो ये टीचर्स के लिए एक्टिविटी है। खरगोश ने क्या किया था, जब बारिश हो रही थी तो वो सोच रहा था कि वो बारिश में कैसे जाएगा, तो उसके माइंड में एक आइडिया आया। उसने क्या किया, अरबी के पत्ते को तोड़ा और उसको लेकर वो चल दिया ताकि वो बारिश में भीगे नहीं। और अगर आप शशक होते, अगर आप खरगोश होते तो आप क्या करते, इसके लिए आपको एक्टिविटी करके दिखानी है। और आपको ये भी बताना है कि आपको ये वीडियो कैसी लगी। अच्छी लगी हो तो इसको लाइक कर देना, चैनल को सब्सक्राइब कर देना और अपने दोस्तों में भी शेयर कर देना। साथ ही बेल आइकन को भी प्रेस कर देना ताकि नेक्स्ट वीडियो का नोटिफिकेशन आप तक सबसे पहले पहुंचे। बहुत जल्द मिलेंगे हमारी नेक्स्ट वीडियो के साथ। Till then bye.